गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैं जेनरल इंजिनिरिंग देवेच ओ वाले कोश्चन करान जा रहे हैं जोकी एक्जाम देवेच एक नंबस देवेच आंदे हैं वन मार्क कोश्चन एवले कोश्चन लगपग साठ कोश्चन है जेना वीचों दी 10-15 हर बार एक्जाम देवेच बार बार रिपीट हों देवेच तूसरी इना कोश्चन जुरूर जाद करना है अते समझगे करना है यह समझ नहीं लग दी ता फिर कोटा मार लो लेकिन एक क्ास नंबर 26 नंबर 26 एक कोश्चन 20 balancing ठीक है पहला कोश्चन है वा इस एलेक्टिसीटी इस इन्यान देए मैं कमई उन्हार बाइस आ इस यह चामार फिर कोश्चन में बाति कीप्रण्ट जे करन्ट फ्लो करेगा ताया कि और बार बार लग एक्रण्टक्रूर भड़एंग वह हुंदा किया है, flow of electrons is called current, flow of electrons or electric charge is called current, what are the types of current, current दो तरह दा हुंदा है, alternating current अधे direct current, ऐवला कोच्छा थानों इसाम दे वेचे जुरूर ही आएगा पांजे नमबर दे वेचे, difference between alternating current and direct current, वो ते मैं तो नोट से पे चुके है, ते मैं करवा चुके हैं, क्लास दे वेच, दो तरह दे current हुंदे है, alternating current थे direct current, फॉर्थ कोच्छन है, write down the full form of A dot C, AC, यह दी full form है, alternating current, अगला कोच्छन है, फिफ्ट, write down the full form of DC, DC ता मतलब direct current, सिस्थ कोच्छन है, which current is more dangerous, AC और DC, AC current थे DC current, दे विच्छों दी, alternating current ज्यादा dangerous है, क्यों ज्यादा dangerous है, जो दो सी कीता है, difference between AC और DC, विच्छ एक सी, alternating current है, एदा शोक, attractive हुंदे है, मिनिकि जे साथ एक जो वायरा, जो वायरा, जो वायरा through current आ रहे है, वो AC current है, alternating current है, अगल्दी ना भी असी नंगी तार नो हाथ लगा दिये, तांकि हुंदे है, असी अपने हाथ नो शुडा न सेल्स दे बेच, मोटर साइकल दी बैटरी है, कार दी बैटरी है, कडियां दे सेल, हना, उना विच्छ current जड़ा फ्लो करदा है, वो DC current हुंदा है, अथे एक काट ख़तरनाक है, जे सानो कदे शोक लगे, अब शोक लगदा ही नहीं है, जे कदे शोक लगेगा भी DC current हो, direct current हो तो और रिपल्सिव होएगा, मिलिकि सानो current से लगेगा, लेकिन सानो चट का मारके सानो दूर अपने तो पुझाएगा, से हम तो कोच नहीं है, what is the unit of current, current हो सी माप दे या, एंपीर देवेच, unit दा मतलब हुंदा है, जे मैं की temperature हो सी के देच माप देच माप देच माप दे जिनना ज्यादा एंपीर उनना वाद करन्ट, जिनना काट एंपीर उनना काट करन्ट, अगला कोच नहीं है, what is voltage, voltage ओ प्रैशर है, जिरह की current देवेच जहां system देवेच फलो करन दे लिए मजबूर करते हैं, जे voltage जिरो होएगी current फलो नहीं करेगा, लेकिन ज्यादा voltage voltage, voltage ओसी मापदे हैं, voltage जहां किलो वोल्ट, एद जून्ट है, what is resistance, question number 10, resistance नहीं मतलब है, resist करना, जिमें की heat नो कुछ चीजां resist कर दी है, जिमें थर्मकॉल देवेचों heat पास नहीं होंदी, इसे तरीके नाल जिमें heat नो resist कर दा है, इसे तरीके नाल हर की चीजा current नो resist कर दिया, कुछ material दी resistance ज़्यादा होंदी है, कुछ material दी resistance काट दिया है, metal होया, जिमें की, तांबा, copper, zinc, iron इना दी resistance बहुत काट है, इना विचो current बहुत दिल दी flow कर दा है, लेकिन कुछ material जिमें की wood हो गया, लकड होगी, सुकी लकडी, जा कपड़ा हो गया, मोटा कपड़ा हो गया, इना विचो current flow नोर्मली नहीं कर दा, ता असी कामा गे, कि iron दी, copper दी, zinc दी resistance ब resistance बहुत जाद है, what is resistance, property of material due to which it opposes flow of current, is called resistance, question number 11, what is the unit of resistance, the unit of resistance is ohum, 12 question है, what is ohum's law, Simon ohum होया है, जिने की ठारां सो ठाई, 1828 ते विचे एक लाद दिता सी, जिन्हों सी ohum's law कहना है, उस अविक्ति दे नाम ते, उन्हें किया सी, कि voltage equal to current multiply by resistance, और V equal to IR, voltage है, जिड़ा की, ओ, current नो, जिकर सी, resistance ना मल्टिप्लाइ करी जिए, तो voltage बराबर होएगा, इस नो सी कहना है, ohum's law, question number 13, what is electric power, electric power, ता मतलब है, कि, जिरी सानो given equipment है, ओ, किन्ने ज़्यादा speed देना काम कर रहे है, ज़्यादा पावर दी मोटर सी कैदा नहीं है, तो ज़्यादा ज़्यादा जल्दी पानी खिच दिया, थल्लों दी, तर्दी थल्लों दी, लेकिन ज़्यादा पावर दी मोटर होए ते, ओ, टैंकी बर वद टाइम लगां दी है, electric power ता मतलब है, कि, इलेक्रिसिटी काम कर रहे है, और किन्ने टाइम दी मोटर है, तो ज़्यादा है, ज़्यादा है भी मोटर होए तो ज़्यादा है, ज़्यादा है भी मोटर होए तो ज़्यादा है, ज़्यादा है भी मोटर होए तो ज़्यादा है, ज़्यादा है भी मोटर है, ज़्यादा ह इकल टो हजार वाट जित्वे कद法ष हम आजार ऑगया हम ना आज घर तो तो ही बीना मेला हम सूजा कर तो नहीं से लगा द़ना किलो ग्राम दा मतलब अजार मीटर इससे देखेना किलो वार्टा मतलब हजार हजार वार्ट कोच नमर 16 वन होस पावर वन एचपी इस इकल टू 736 वार्ट साथ सो शती वार्ट या यू ऐसे वेच अते इंगलेंड दे वेच असी पहला यूज कर दे सी है हुने यूज करना बंद करता है लेकिन हले भी एक्जाम यूज कर दे सी एलेक्ट्रिक पावर दे 1 एचपी इकल टू 736 वार्ट यूट ओफ एलेक्ट्रिक अनर्जी जो नर्जी है जड़े के साथ कर आपची जड़े बेल आंदे है बिजिली दे वो इस इलेक्ट्रिक अनर्जी दे आंदे है जांदे है साथ इनने यूट बेल आय साड़े जी 200 यून्ट बेलाया थे साड़ा जी 4,000 पे बेला गया और इस इनर्जी थे बेशते ही साड़े बेलां देया करना देवेच यून्ट है किलो वाट आर किलो वाट आर के डबल यू एच असी कहा देने है question number 18 है what is power plant? power plant is that place where electricity is generated जिदि किते भी आसे electricity large scale generator कर देए हैं अपने यूज करन' वास्ते आसी इसनो power plant कह देने हैं what are the types of power plants? 10 types है power plants ले hydro power plant, thermal power plant, nuclear power plant एक exam दे बेचे 10 अनुमत दे बेच question जूरूर ही आएगा एकस्प्रेइं हाइड हाइड प्लांठ अधिन आयुक्राइड़ पांट घार ंंगल ढेंट फिन डैम के अधिन वाटर कन वर्ट हो दिया इलेक्रिक्टिटि थर्मल पाव प्लाइच्छ आई घीड आएगी और विदिया घीडिया कोल तो आग याई डीजल तो कोल नो तो आद झालांगे उनन जिला में हीट अधिन तरह उसे हीत अनर्जितों असी ही ये लेक्रिकिटिटी पैदा करांगे हीनु नुक्ली पाफ़ फार प्राउ पार्टिकल्ट थे नुक्लियर नर्जी यूरैैं यूरेनियम ठेथ्होरीम अज़ियर धियूजकर देयां। समाल पार्टिकल्स विजप कनवाट हो देया है और इस तरह दर बहुत ज़्ञादा हीट अरजी पर डियोज़ हो दिया है जिन्हों कैसी फिर अगए फर्दर जूस कर देया है इलेक्रिशिटी प्रड्यूज करने लिए पार्ट वन है तो नो मैं जहे दो पार्ट होर पे जांगा लगबग पंजा तो पचुंजा कोश्चन होंगे पंजा पचुंजा कोश्चन दे विच्छों ही था नू इस गाल दी बिल्कुल गरंटी है कि था नू दस नमबर जा कोश्चन दे वो इना कोश्चन दो समझ गे जहां कोटा मार के जी में भी यह तुसी जाद कर लेने हैं